हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shivcoachingclasses पर स्वागत है। और 11th क्लास के physics में चैप्टर 2 के न्यूमेरिकल चल रहा है। इसके पहले जो भी वीडियो मैंने प्रोवाइड किया है वो आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखिएगा। सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है जिसे आप लोग आसानी से कर सकते हैं और सिंपल वे से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर देखिए, एक कार है, एक समान वेग से चल रहा है। वेग कितना है? 36 किलोमीटर पर आवर, यानी 36 किलोमीटर चलता है एक घंटे में। ब्रेक लगाने पर 10 मीटर चलकर रुक जाती है, यानी ब्रेक लगाया गया तो 10 मीटर चलता है, यानी विस्थापन हो गया 10 मीटर चलता है ना। बोल के रखा है कि 10 मीटर चलता है, चल रही है कोई कार, जैसे ही ब्रेक लगाई गई 10 मीटर चली और फिर रुक जाती है। इसके बाद बोला है त्वरण की गणना कीजिए तथा बताइए कि कार रुकने में कितना समय लगता है। ओके ठीक है, बात करते हैं। ये कार चल रहा है, यहाँ पे एक कार है भैया, ऐसा चल रहा होता है। जैसे यहाँ पे ब्रेक लगाते हैं, क्या लगाते हैं? ब्रेक। तो कितना दूरी तय करता है? 10 मीटर। कितना? 10 मीटर दूरी तय करता है। और अंतिम में जब चलता होगा, जब रुकता होगा तो वेग कितना हो जाता होगा? जीरो। ये सबको पता है कि कोई वस्तु ही चल रहा होता है, गति कर रहा होता है, लेकिन ब्रेक लगा दिया गया, रुक गया, मतलब अंतिम वेग कितना हो गया? जीरो हो गया। लेकिन प्रारंभिक वेग कितना दे के रखा है? भी जीरो जिसे बोलते हैं, 36 किलोमीटर पर आवर। 36 किलोमीटर पर आवर को मीटर प्रति सेकंड में बदलना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे जो विस्थापन आ गया है वो 10 मीटर के रूप में आ गया है। तो चलिए हल करते हैं, जो भी दे के रखा है क्रम क्रम से करेंगे, कौन सा फार्मूला लगेगा वो भी बताएंगे। हल करते हैं। देखिए v बराबर दे के रखा है, यानी प्रारंभिक वेग दिया है, दिया है, दिया है, क्या दिया है? V जीरो। प्रारंभिक वेग को v जीरो से या u से दर्शाते हैं। अब यहां पर दिया है 36 किलोमीटर प्रति, 36 किलोमीटर प्रति आवर दिया है। इसको यदि हम मीटर पर सेकेंड में बदलें तो 36 में हमको 1000 का गुणा करना पड़ेगा, तो ये मीटर में बदल जाएगा। और जब हम एक घंटे को सेकेंड में बदलेंगे तो 60 गुणे 60 करेंगे तो ये आ जाएगा मीटर पर सेकेंड। कितने में आ जाएगा? मीटर पर सेकेंड में आ जाएगा। काट दो, सीधा कट रहा है, एक जीरो से जीरो कट जाएगा यहाँ से, फिर इस जीरो से ये जीरो कट जाएगा, छः से छः छः एक छत्तीस और छः से छः कट गया, कुल मिलाकर आ गया आपका 10 मीटर पर सेकेंड। ये आपका प्रारंभिक वेग आ गया। अब बोल के रखा है 10 मीटर चलता है, यानी विस्थापन एस जिसे बोलते हैं, एस बराबर कितना? 10 मीटर। और बोल के रखा है कि जब चलता है तो अंतिम वेग कितना हो जाता है? जीरो। अंतिम वेग कितना हो जाता है? जीरो। तो त्वरण निकालना है। अच्छा, गति के तीन समीकरण होते हैं, मैं पहले तीनों समीकरण यहां पर लिख देता हूं। एक होता है v बराबर v zero plus A T, ये कब लगाना है? जब समय दिया हो। S बराबर होता है v zero t plus हाफ ए टी स्क्वायर, इसमें भी समय होना चाहिए। लेकिन तीसरा है भी स्क्वायर बराबर V zero square plus two A S, इसमें समय जब ना दिया हो तो इस समीकरण को लगाएंगे। तो देखो जरा, इसमें समय नहीं दिया है, समय नहीं दिया है, बोले नहीं है कहीं पे समय, तो फिर हम कौन सा समीकरण लगाएंगे, तीसरा समीकरण लगाएंगे, तब हमारा निकल कर आएगा क्या, यहाँ पर हमारा त्वरण निकल कर आएगा। इसके बाद हम समय निकाल लेंगे। तो त्वरण निकालने के लिए यहाँ पर तीसरा समीकरण लगाते हैं। तो एक समीकरण हमने तीसरा देखा, समीकरण we square बराबर V zero square plus two A S C. अब हमने कहा कि प्रारंभिक वेग तो हमको पता है 10 मीटर पर सेकेंड, लेकिन अंतिम वेग कितना हो जाता है, वो जीरो हो जाता है, क्योंकि जब कार रुक जाएगा तो जीरो हो जाएगा। प्रारंभिक वेग 10 है तो 10 का वर्ग धन टू ए एस दो गुणे ए का मान हमको पता है, नहीं पता, ए गुणे एस का मान है कितना, एस का मान है 10। चलो भाई दस दहाई सौ हो जाएगा, कितना हो जाएगा, दस दहाई सौ, तो ये नहीं आपका आ जाएगा दस दहाई सौ धन दस दूना बीस ए। अच्छा बीस ए, एक काम करो पक्षांतर कर दो, ये सौ को इधर ले आओ तो बीस ए बराबर माइनस सौ हो जाएगा, और जब पक्षांतर हो जाएगा तो ए बराबर कितना आ जाएगा, माइनस सौ बटे बीस, बीस पंचिस सौ, माइनस आ गया, माइनस, और ये त्वरण है तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आता है। अब ऋण चिन्ह क्या बताता है, ऋण चिन्ह बताता है कि कार में मंदन हो रही है। ऋण चिन्ह बताता है कि यहाँ ऋण चिन्ह बताता है कि यहाँ ऋण चिन्ह बताता है कि बताता है कि कार में कार में मंदन हो रही है, मंदन हो रही है। अब हमें क्या निकालना है, हमें समय निकालना है। त्वरण तो हमारा मिल गया, त्वरण हमारा मिल चुका है, ठीक है, ये हमारा त्वरण है, ठीक। अब हमें गति का प्रथम समीकरण लगाना है, पुनः समीकरण, एक समीकरण लगाएं जिसमें से समय निकल जाए। पुनः समीकरण, एक ऐसा समीकरण लगा दो जिसमें समय हो, तो v बराबर v zero plus A T, ये एक आपका समीकरण होता है, होता है ना जी सर। आगे देखो जरा, यहां पर हम v का मान देख लेते हैं। V का मान दिया है क्या, प्रारंभिक वेग जी 10 मीटर पर सेकेंड, 10 मीटर पर सेकेंड। अंतिम वेग कितना हो जाता है, अंतिम वेग आपका, सॉरी अंतिम वेग जीरो हो जाता है, ये आपका अंतिम वेग है, v अंतिम वेग है और प्रारंभिक वेग 10 मीटर पर सेकेंड। ए का मान आ ही गया माइनस पाँच और टी तो टी रहने दो। अच्छा पक्षांतर कर दो, माइनस पाँच तो इधर आके प्लस पाँच टी हो जाएगा बराबर दस, यानी हम यदि आपसे टी बराबर कहें तो बोलोगे दस बटे पाँच यानी पाँच दूना दस, यानी दो सेकंड लगा।
ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। टाइम भी निकालना था और त्वरण भी निकालना था, दोनों चीज निकल गया। पहले स्टेप में गति का तीसरा समीकरण लगाया तो हमारा निकल गया यहाँ पे त्वरण। यही चीज दिक्कत होती है कि हम कौन सा समीकरण लगाएंगे, हमारे पास यही प्रॉब्लम होती है कि हम कौन सा समीकरण लगा दें जिससे आंसर आ जाए, और यही नहीं कर पाते। तो गति का तीसरा समीकरण लगाते तो आंसर आ गया, हमारा त्वरण आ गया। फिर जब हमको टाइम निकालना होता है तो फिर हमने गति का प्रथम समीकरण लगा दिया तो टाइम आ गया। पहला क्वेश्चन कंप्लीट। चलें दूसरे क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन भी अच्छा रहेगा, जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन है जो एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी भी बोर्ड से होंगे। चलिए क्वेश्चन देखिए, एक पिंड विराम अवस्था से एक समान त्वरण के साथ चलना प्रारंभ करता है। एक पिंड गति करना शुरू करेगा, विरामावस्था से चलेगा, त्वरण एक समान है। प्रथम दो सेकंड में वह एस वन दूरी तय करता है, चलिए कोई बात नहीं, और अगले दो सेकंड में एस टू दूरी तय करता है। तो एस वन और एस टू में संबंध निकालो, एस वन और एस टू में संबंध निकालो। क्या बोला है जरा देखिएगा, थोड़ा सा शॉर्टकट में समझ, यहाँ पे कोशिश करता हूं समझाने का। बोला है प्रथम दो सेकंड, दो सेकंड में, प्रथम दो सेकंड में एस वन दूरी, कितना एस वन दूरी, फिर अगले दो सेकंड में एस टू दूरी, है ना, एस टू दूरी दो सेकंड में। यदि मैं आपसे कह दूं कि प्रथम दो सेकंड में एस वन है, द्वितीय दो, दो सेकंड में एस टू है, तो चार सेकंड में कितना होगा जरा बताओ। यहां से यहां तक चार सेकंड में लगा, चार सेकंड में चार सेकंड लगा, जी हाँ, चार सेकंड में कुल दूरी कितना हो जाएगा, एस वन और एस टू दोनों को जोड़ देंगे, हो जाएगा कि नहीं? ये चीज मैं करूंगा इसलिए मैं बता रहा हूं। चलो, एक पिंड विरामावस्था, विरामावस्था का मतलब क्या होता है, प्रारंभ में उसका वेग जीरो है, ठीक है, यानी we zero बराबर कितना है, जीरो है, प्रारंभ में जीरो है, ठीक, कोई दिक्कत। एक पिंड प्रारंभ में विरामावस्था से एक समान त्वरण से चलना प्रारंभ करता, प्रथम दो सेकेंड यानी टाइम बराबर दो सेकेंड, टाइम बराबर दो सेकेंड, सेकेंड क्यों क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि यदि एस लिख दूंगा तो आप पच्चीस समझ बैठोगे, ठीक है, ओके, यहां तक क्लियर। और बोला है विस्थापन जो है वो एस वन दूरी तय करता है, कितना, एस वन दूरी तय करता है, यहां तक क्लियर है, यहां तक समझ गए। फिर बोला है द्वितीय स्थिति में प्रारंभिक वेग तो जीरो ही रहेगा। दूसरे स्थिति में हमने कहा कि भैया बोला कि दो सेकंड और चला, तो स्टार्टिंग से लेकर चलें, स्टार्टिंग से लेकर चलें तो टाइम कितना, प्रारंभिक वेग तो जीरो, लेकिन टाइम कितना हो जाएगा चार, मैंने बताया ना। और चार सेकंड में, चार सेकंड में जो एस होगा वो S one plus S two के बराबर होगा। जी हाँ, सही बात है ना भाई साहब। देखो ना, मैंने डायग्राम में क्या बताया कि यहां से मूल बिंदु से चलना शुरू करता है, दो सेकंड में यहां पर पहुंचता है, तो दो सेकंड के लिए तो एस वन और सम टाइम दो सेकंड हो गया। लेकिन जब हम चार सेकंड के लिए बात करेंगे यहां तक के लिए, तो प्रारंभ में यहां से चलना शुरू करेगा, चार सेकंड में यहां पर पहुंचेगा, लेकिन यहां तक की दूरी एस वन और एस टू हो जाएगी, यानी दोनों को जोड़ देंगे, S one plus S two हो जाएगी।
अब देखो विस्थापन का समीकरण कौन सा है, गति का पहला समीकरण की गति का दूसरा समीकरण की गति का तीसरा समीकरण। विस्थापन का समीकरण आपने पढ़ा है, गति का दूसरा समीकरण। तो एक समीकरण लगाएंगे वो है गति का दूसरा समीकरण। समीकरण क्या कहता है, S बराबर V zero T plus half A T square, V zero T plus half A T square. ये गति का दूसरा समीकरण है। कौन सा समीकरण है, गति का दूसरा समीकरण है। पहला कंडीशन लगाओ एस वन के लिए, एस वन के लिए प्रारंभिक वेग आपका जीरो, टाइम कितना है दो सेकेंड, प्लस हाफ टाइम कितना है दो सेकेंड, और टी त्वरण हमारा कितना था भैया, त्वरण दे के रखा है क्या, त्वरण नहीं दिया है, त्वरण दिया ही नहीं है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, तो ए कर देता हूं और टाइम है दो, तो दो का वर्ग कर देता हूं। जरा देखो कितना आएगा, यहाँ पे कितना निकल कर आएगा आप ही बताओ। दो दूना चार और चार में दो कट जाएगा तो दो ए बचेगा, ठीक है, बाकी जीरो का कोई वैल्यू नहीं, जीरो का कोई वैल्यू नहीं, जीरो का कोई वैल्यू नहीं। ये एस वन पर आ गया। दूसरा जब विस्थापन S one plus S two होता है, ये जो विस्थापन S one plus S two होता है, प्रारंभिक वेग तो जीरो ही रहेगा, समय जो है चार सेकेंड लगता है, तो one by two A into चार का वर्ग। देखो जरा S one plus S two कर दो, इसको आगे कैलकुलेशन करोगे चार चौको सोलह ए बटे दो, तो दो का भाग दे दो कितना हो जाएगा, आठ ए हो जाएगा, ये आठ ए हो जाएगा। अब इससे चाहो तो आप एक इसको समीकरण दे दो और इसको आप समीकरण दो दे दो। समीकरण एक से एस वन का मान समीकरण दो में रखने पर, देखो जरा एस वन का मान रख दो, एस वन का मान, एस वन का मान समीकरण एक से, समीकरण एक से दो में रखने पर, समीकरण एक से एस वन का मान उठाएंगे और समीकरण दो में रखेंगे बच्चा लोग। चलो रख दो, एस वन का मान कितना है अपने पास, एस वन का मान टू ए है, two A plus S two बराबर एट ए हो जाएगा। तो एस टू बराबर कितना हो जाएगा, आठ ए ऋण दो ए, तो आपका एस टू बराबर कितना हो जाएगा आपका छः ए। एक काम करो इसमें से तीन बाहर ले लो तो आता है दो ए, और जो कि दो ए किसके बराबर है, दो ए किसके बराबर है, एस वन के बराबर है। और बोला ही था कि एस वन और एस टू में संबंध निकालो, तो ये हमारा आ चुका है एस वन और एस टू में संबंध, ये आ चुका है क्या, एस वन और एस टू में संबंध, यही एस वन और एस टू में संबंध है, ठीक है। आगे लिख सकते हो ना, क्या लिखोगे, यही एस टू व एस वन में क्या है, संबंध है, यही एस टू और एस वन में संबंध है। देखो बच्चे लोग, तो पहला कंप्लीट हो गया, समझ में आया ये दूसरा क्वेश्चन, क्योंकि हम और ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे तो फिर आपके मन में डाउट नहीं रहना चाहिए। एक भी क्वेश्चन आपके मन में डाउट ना हो, एक भी पॉइंट कहीं भी डाउट ना हो, सभी कुछ क्लियर हो जाना चाहिए, तभी अगला क्वेश्चन आपको समझ में आएगा और मजा भी आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखो, एक कार 36 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही है। पहले हल करो, बोल के रखा है एक कार एक, एक सौ छब्बीस, सॉरी, एक सौ छब्बीस किलोमीटर पर आवर की चाल से सीधी सड़क पर चल रही है। वह 20 मीटर की है, 200 मीटर की दूरी तय करके, मतलब विस्थापन 200 मीटर देख लीजिए, फिर से दे दिया विस्थापन, रुक जाती है, यानी अंतिम वेग शून्य हो जाता है। देखो जरा प्रारंभिक वेग आपका, देखो प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग दिया है, प्रारंभिक वेग भी बराबर दिया है, भी जीरो बराबर कितना, 126 किलोमीटर पर आवर। इसको यदि हम 126 में 1000 का गुणा कर दें और नीचे घंटे को मिनट सेकंड में बदल दें तो मीटर पर सेकंड में बदल जाएगा ये। अब इसको आपको कैलकुलेशन करना है और बदलना ही बदलना है। जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो कट गया, दो से काटो दो तीन छः, दो पंचे दस हो जाएगा, तीन से काटो तीन एक कम तीन, तीन चौको बारह, तीन दूनी छः, छः से काटो छः सत्ते बयालीस, ठीक है, छः सत्ते बयालीस, यानी कितना आ गया पैंतीस मीटर पर सेकंड आ गया। ये प्रारंभिक वेग आ गया। लेकिन बोला है कि 200 मीटर की दूरी तर, दूरी तय कर, दूरी तय करने के बाद रुक जाती है, मतलब रुकती है, मतलब अंतिम वेग शून्य हो जाता है। जहां भी कोई वस्तु रुक जाएगी तो अंतिम वेग कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। यानी विस्थापन एस बराबर कितना दे के रखा है, 200 मीटर, 200 मीटर। और फिर बोलता है अंतिम वेग कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। अंतिम वेग कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। हो जाता है कि नहीं? अब बताओ टी नहीं दिया है, और जब भी टी ना दिया हो तो हमको पता है कि कौन सा समीकरण लाएंगे, तीसरा समीकरण लाएंगे। तो समीकरण तीसरा क्या कहता है, समीकरण तीसरा क्या कहता है, वी स्क्वायर बराबर V zero square plus two A S, यही ना कहता है, यही कहता है। तो चलिए लगाइए, कितना आ रहा है भैया, तुरंत इससे कैलकुलेशन करेंगे। तो v तो हमारा जीरो है, है ना, और स्टार्टिंग में आपका कितना है, प्रारंभिक वेग 35 है, ओ माय गॉड, तो 35 का वर्ग करना पड़ेगा, ठीक है, plus two A S, two A का मान हमको नहीं पता, लेकिन एस का मान पता है 200। एक काम करो, दो सौ दूना चार सौ ही, चार सौ ही, ठीक है, और पैंतीस का पचम पच्चीस और तीन चौको बारह, ये हो जाएगा। लेकिन ए की पैंतीस को इधर लाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। अब निकालो ए बराबर, ए बराबर निकालोगे तो माइनस बारह सौ पच्चीस बटे चार सौ, कितना आ जाएगा, चार सौ, ठीक है, चार सौ आ जाएगा। अब इसका आप भाग दो, चार का भाग दो, देखिएगा माइनस में ही आएगा, चार तीन बारह, भाग में पहुंचा लब्धा शून्य, ठीक है, फिर पच्चीस हो जाता है, तो चार छः चौबीस, चार छः चौबीस, फिर आ जाता है, फिर आपका हो जाएगा कितना, दशमलव में एक बचेगा, तो चार दूना आठ, ठीक, और फिर आपका चार पंच बीस इतना आता है, बटे आप चार से काटे हो तो सौ रहेगा नीचे, ठीक है, ये कटेगा इतना आएगा। अब इसका यदि आप भाग दे दो तो माइनस में सौ का भाग दे दशमलव यहाँ लग जाएगा, तीन दशमलव जीरो छः, और त्वरण आया है, त्वरण को कहते हैं metre per second square, metre per second square इतना आ गया भाई साहब। ये त्वरण आया है, मंदन आ रहा है, मंदन। और हमको क्या बोला है, बोला है कितना समय आएगा भैया, समय निकालना है, कितना समय, ठीक है। तो पुनः समीकरण लेकर चलेंगे, पुनः समीकरण, पुनः समीकरण लेकर चलेंगे। एक समीकरण है प्यारे बच्चों, v बराबर v zero plus A T, v बराबर v zero plus A T, ये हमारा समीकरण है। इसको हम लेकर चलेंगे क्योंकि इसी से हमारा समय निकल कर आएगा। अंतिम वेग जीरो हो जाता है, प्रारंभिक वेग हमारा देके रखा है पैंतीस, ए का मान दिया है माइनस तीन दशमलव जीरो छः और टी का मान दिया है, टी का मान दिया है क्या, नहीं दिया, हमको निकालना है। और एक काम करते हैं, ये माइनस का पूरा इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो दशमलव जीरो छः टी बराबर पैंतीस। ओके, अब टी बराबर निकालना है तो पैंतीस में तीन दशमलव जीरो छः का भाग देंगे, तीन का भाग दे दो लगभग लगभग तो ग्यारह तीन तैतीस, यानी ग्यारह आएगा, दशमलव चार सेकेंड आएगा, आंसर आ गया। ठीक है, ये समय पूछा था और देखो आंसर आ चुका है। तीन क्वेश्चन कितना इत्मीनान से हमने कर दिया। उम्मीद करता हूं कि तीनों प्रश्न आप अच्छे तरीके से कर लिए होंगे और अच्छे तरीके से आप नोट डाउन भी कर लो, नोट्स बना लो। यदि आपको नोट्स भी लेना है तो हंड्रेड रुपये में चार्ज लगेगा, मतलब हंड्रेड रुपये में आपको ऑल चैप्टर के नोट्स दिए जाएंगे। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, शेयर भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।